देखिए, अभी जैसे क्रेज कौन सी भाषाओं का दुनिया में, तो अंग्रेजी का क्रेज है। भारत का हर बच्चा अंग्रेजी सीखना चाहता है। भारत का हर बच्चा अंग्रेजी इसलिए भी सीखना चाहता है कि अंग्रेजी ना आने पर गालियां पड़ती हैं, सामाजिक अपमान होता है, एक पक्ष ये भी है। इंग्लैंड के बच्चे आजकल मंडारिन सीखते हैं। इंग्लैंड के जो बच्चे इंग्लिश तो सीखते हैं, इंग्लिश तो उनको आई जाती है आसपास सुनते सुनते, वो जो सेकंड लैंग्वेज सीख रहे हैं आजकल वो मंडारिन है, चाइना वाली लैंग्वेज है। और ये क्रेज अमेरिका में भी खूब चल रहा है इस समय। कहीं कहीं थोड़ा फ्रेंच का क्रेज चलता है, जैसे भारत में भी जो बच्चे थर्ड लैंग्वेज पढ़ते हैं आमतौर पे फ्रेंच पढ़ते हैं बहुत सारे बच्चे। दिल्ली के स्कूलों में तो बड़ी बुरी हालत है। अब दिल्ली के किसी बच्चे से बात करेंगे, वो स्कूल में क्या पढ़ता है? अंग्रेजी पढ़ता है, फ्रेंच पढ़ता है, दो भाषाएं। तीसरी भाषा नहीं पढ़ना चाहता है किसी हालत में, हिंदी तो एकदम नहीं। तो बड़ी बुरी स्थिति है। सब फ्रेंच पढ़ रहे हैं, कोई जर्मन पढ़ रहा है, अंग्रेजी पढ़ ही रहे हैं, हिंदी से मतलब नहीं है। और स्कूलों ने ऐसी व्यवस्थाएं बना रखी हैं अपनी कि बच्चों को ग्लोबल सिटीजन बना के ही मानेंगे। लेकिन ऐसा क्यों है? इसकी वजह यह है कि फ्रांस और जर्मनी विकसित देश हैं, यही वजह है ना। चीन जिस गति से विकसित हो रहा है, इसलिए चाइनीज सीखने का बहुत क्रेज लोगों को है। अब अगर आप कल्पना कीजिए कि जैसे भारत की अर्थव्यवस्था इस समय जिस तरह से बढ़ने की गति पर है, अगर सच में फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी जैसा कुछ कर लेते हैं निकट भविष्य में, और आर्थिक विकास की संभावनाएं बहुत बढ़ जाती हैं। अभी तो हम बड़े बाजार हैं, केवल बड़ा बाजार होना खुशी की बात नहीं है। बड़ा बाजार होना मतलब जनसंख्या ज्यादा है हमारी, इससे इतना ही मतलब होता है। लेकिन अगर आप उत्पादक बहुत बड़े हो जाए, यहाँ दुनिया भर के देशों के लोग यहाँ के काम करने को उतावले होने लगे, भारत का वीजा लेना अपने आप इंडस्ट्री हो जाए कि भारत का वीजा नहीं मिल रहा, वीजा नहीं मिल रहा। जैसे अमेरिका का वीजा होता है ना, ट्रंप बार बार धमकाता है कि एच वन बी बोलते हैं ना उसको, हाँ, एच वन बी कम कर दूंगा, एच वन बी कम कर दूंगा, तो भारत डर जाता है कि नहीं यार ये कम मत करना। ऐसे भारत का ही बोलना शुरू कर दे कि हम अमेरिकन को वीजा देना बंद कर देंगे, और इस बात से अमेरिका में सन्नाटा पसर जाए कि अरे यार अब भारत नहीं जा पाएंगे, अब कैसे काम बनेगा हमारा। असंभव थोड़ा ना है, पचास सत्तर साल में तो ऐसा हो ही सकता है। जिस तरह स्थितियां बन रही हैं विश्व की, वो सेचुरेशन के स्तर पे आने वाले हैं। हम तो अभी अंगड़ाई लेके आगे बढ़ रहे हैं, तो आगे हमारा स्तर तो काफी ऊंचा होगा ही। तब ये स्थिति हो सकती है कि दक्षिण भारत के लोग भी जिनको हिंदी सीखने से अभी दिक्कत है, वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे तमिल सीख लें या तेलुगु सीख लें, साथ में इंग्लिश सीख लें, और थर्ड सीखना है तो फ्रेंच सीख लें। जिन जिन देशों में फ्रांस का शासन रहा या फ्रांस खुद, वहां काम चलेगा फ्रेंच से। और जिस दिन ये समझ में आ गया कि व्यापार, उद्योग, वाणिज्य की सबसे ज्यादा संभावनाएं हिंदी में है, चाइनीज में है, मंडारिन में है, तो तय मान के चले कि तमिल सीखने वाला आदमी भी उसके बाद हिंदी और मंडारिन ही सीखेगा, उसको क्यों अंग्रेजी फ्रेंच से मतलब रहेगा उसके बाद। तो ये संभावना एक बनती है हिंदी के भविष्य में कि अगर भारत का विकास होता है तेजी से तो हिंदी का विकास अपने आप हो जाएगा। और राष्ट्रभाषा का एक महत्व इसलिए भी कि वो हमें सांस्कृतिक साम्राज्यवाद से बचाती है। देखिए, ये हँसी मजाक की बात नहीं है, कोई भी भाषा सीखना अच्छी बात है, भाषा से क्या नफरत। लेकिन अगर आपको लगता है कि भाषा अकेले आती है तो गलतफहमी है। भाषा पूरा माइंडसेट साथ लेके आती है, और जब आप किसी भाषा को सीखते हैं तो भाषा को सीखते सीखते उस भाषा के समाज के माइंडसेट से आपका गहरा लिंक बन जाता है। इसलिए लैंग्वेज वो टूल है जो कल्चरल इंपीरियलिज्म में, सांस्कृतिक आक्रमण में, साम्राज्यवाद में गहरी भूमिका निभाती है। पिछले साल मैंने एक अंग्रेजी के अध्यापक का विज्ञापन देखा, वो अंग्रेजी सिखाता है ऑनलाइन, और विज्ञापन ये था, विज्ञापन ही था कि अंग्रेजी सिर्फ भाषा नहीं है, अंग्रेजी एक संस्कृति है। मैं वो संस्कृति सिखाता हूँ, कल्चर सिखाता हूँ। इंग्लिश बोलने नहीं है, सोचना भी इंग्लिश तरीके से है, रहना भी इंग्लिश तरीके से है। कपड़ों में तो हम सब इंग्लिश हो ही चुके हैं, हर चीज में इंग्लिश हो जाना है। इसको बोलते हैं कल्चरल इन्वेजन, कल्चरल अटैक। उससे बचने की शर्त एक ही, राष्ट्रभाषा आपके पास हो। रामविलास शर्मा बताएँगे कल आपको, कल या दो दिन बाद, कि हिंदी जाति भारत की अकेली जाति है जो आत्मसम्मान, आत्मविश्वास से वंचित जाती है। अगर आत्मविश्वास बचाए रखना है थोड़ा बहुत तो उसका एक ही माध्यम है राष्ट्रभाषा, हिंदी भाषा, उसको लेकर सहजता। चलिए, कुल मिला के चार पाँच बातें हैं। आपके नोट्स में एक जिक्र है एस्पेरेंटो, मैं ये आपको बस बता दूँ कि ये क्या चीज है। आपने नाम सुना है इसका? एस्पेरेंटो एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, बन रही लैंग्वेज है। हो सकता है, पता नहीं हो पाएगा या नहीं, कहते हैं कि आज से 20, 25, 50 साल बाद ये एक यूनिवर्सल लैंग्वेज बन जाए। एक कोशिश चल रही है कुछ लोगों के माध्यम से कि एक यूनिवर्सल लैंग्वेज होनी चाहिए, विश्व भाषा होनी चाहिए। अब जब भी विश्व भाषा बनने लगती है तो सब लोग कहते हैं कि हमारी भाषा को बनाओ, हमारी भाषा को बनाओ, तो ये तो चलेगा नहीं ना। तो दुनिया के स्तर पर जो चलेगा, एक तो ये कि ताकत किसके पास कितनी है, और दूसरा थोड़ा सा लोकतंत्र का दिखावा भी करना ही पड़ता है। एस्पेरेंटो क्या है? इंग्लिश को मूल भाषा इससे माना गया है, प्लस जो अन्य भाषाएँ हैं उनको इसमें शामिल करने का कंसेप्ट है। और खास बात यह कि इंग्लिश, वो वाली इंग्लिश नहीं जो हम लोग पढ़ते हैं इस समय, वो बहुत ही अतार्किक भाषा है अंग्रेजी। उस इंग्लिश की अतार्किकताओं को दूर करके जो भाषा बनेगी और अन्य बहुत सारी भाषाओं के शब्दों और व्याकरणिक संकेतों को लेकर जो भाषा बनेगी उसको एस्पेरेंटो कहते हैं। जैसे कंसेप्ट एक शब्द है, कंसेप्ट। अगर आप इसको कंसेप्ट कहते हैं तो इसकी सही स्पेलिंग तो ये होनी चाहिए। कन, के से क बनेगा ना, सी से क्यों बनेगा? सी तो सी की आवाज़ है। जब क की आवाज़ के लिए के है ही तो के ए एन कन हो गया। सिंपल है। सेप्ट एस ई या एस ए ई से अगर आपको दिक्कत हो तो ए कर लीजिए। S A P T concept. जिस दिन इंग्लिश ऐसी भाषा बन जाएगी, अगर आप जर्मन फ्रेंच को देखेंगे तो उनमें स्पेलिंग आमतौर पर इसी तरह की हैं। लगभग एक ही ओरिजिन से जुड़ी हुई भाषाएँ हैं। स्पेलिंग्स का अंतर ठीक ठाक है। अंग्रेज़ी की बहुत सारी स्पेलिंग्स को लेकर यह है कि आपको याद ही करना पड़ता है, उसमें कुछ समझने का मामला नहीं है। तो एस्पेरेंटो का जो ड्रीम है वो ये है कि लगभग 20 से 30 साल में हर पाँच साल बाद कुछ कुछ परिवर्तन अंग्रेज़ी में करेंगे और करते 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 लगभग 30-35 साल में एक नई भाषा बनेगी जिसमें अंग्रेज़ी मूल होगा, लेकिन दुनिया भर की भाषाओं के शब्दों को, मुहावरों को उसमें शामिल करेंगे। एक ड्रीम प्रोजेक्ट है।